प्रधानमंत्री मोदी ने मन की बात में देशवासियों को अपनी डीपी में तिरंगे की फोटो लगाने के लिए कहा तो कॉंग्रेस नेता राहुल गांधी और प्रियंका गांधी ने पंडिक जुआहरलाल नहरू की फोटो सोशल मीडिया पर पोस्ट की जिसमें वो तिरंग लेकर खड़े हुए हैं अब इस पर मनोज तिवारी ने तंज कसते हुए कह दिया कि अब तिरंगे में भी विपक्ष को बीजेपी दिखने लगी है तो क्या ही कहा जाए फिलहाल ये खीचतान चल ही रही थी कि कॉंग्रेस नेता पवन खेडा ने अपने ट्विटर हैंडल पर RSS को भी इस कॉंट्रोवर्सी में घसीट लिया उन्होंने RSS और मोहन भागवत के ट्विटर हैंडल की तस्वीर शेयर की जिसमें उन्होंने अपनी ट्विटर डीपी पर तिरंगा नहीं लगा रखा है अब इसी को लेकर पवन खेडा ने तंज कसते हुए लिखा कि इन्होंने 52 सालों तक नागपुर में अपने हेड़ कौर्टर में जंडा नहीं फैराया वे क्या प्रधानमंत्री की बात मानेंगे यानि एक बार फिर से अरेसेस पर ये उङली उठाई गई है कि उन्होंने आजादी के बाद 52 सालों तक अपने हेड़ क्वाटर पर जंडा नहीं फेराया लेकिन क्या आप जानते हैं कि RSS ने आखिर क्यों 52 साल तक नागपुर में तिरंगा नहीं लहराया नहीं जानते तो चलिए बताते हैं आपको इसके पीछे का पूरा किस्सा नमस्कार मिरा नाम है भुपेंद्र सोनी और आप देख रहे हैं अंकट RSS ने अपने हेड क्वाटर पर 52 साल तक जंडा क्यों नहीं फेराया इसके पीछे की दो थियोरी हैं पहली थियोरी कहती है कि RSS ने ऐसा इसलिए किया क्योंकि भारत के समिधान में कहा गया था कि आम जनता अपने घर, अपने ओफिस, संगठन के कारयाले या फिर संगठन के आदी पर तिरंगा जंडा नहीं फेरा सकते जिसे लेकर साल 2002 में कोट में एक जनहित याचिका दायर की गई थी जिस पर साल 2002 में सुप्रीम कोट ने फ्लैक कोड ओफ इंडिया कानून में संशोधन को लेकर फैसला सुनाते हुए आम जनता को भी अपने घरों, कारयालियों और मुख्यालियों आदी पर तिरंगा जंडा फैराने की अनुमती दे दी थी, जिसके बाद 26 जनवरी 2002 से आरेसस ने नादपुर में अपने हेड़कौाटर पर जंडा फैराना शुरू कर दिया, यानि आरेसस ने जान बूच कर नहीं, बलकि कानून की मजबूरियों के चल पहले आपको अपने बच्पन में जाना होगा, जो लोग 2002 से पहले स्कूलों में पढ़ते होंगे, उन्हें याद होगा कि 26 जनवरी हो या 15 अगस्त, उनके स्कूलों में तो अक्सर जंडा फैराया जाता था, फिर चाहे स्कूल प्राइवेट हो या सरकारी, तो फिर कानून तो इन स्कूलों पर भी लागू होना चाहिए था, यहीं पर इस मुद्दे को लेकर दूसरी थियोरी लाइम लाइट में आती है, इंटरनेट पर मौजूद जानकारी के मताबिक 2002 में फ्लैक कोड ओफ इंडिया लागू होने से पहले, साल 1995 में नवीन जिंदल ने सबसे पह ऐसे खास मौकों पर आम लोगों को तिरंगा जंडा फेहराने का अधिकार था, 15 जनवरी 2002 को कैबिनेट ने तिरंगा फेहराने के मुद्दे को लेकर बनाई गई, पीडी शिनौय कोमेटी की सिफारिशे मानली और 26 जनवरी 2002 से ये नियम लागू कर दिया गया कि देशवास कभी भी तिरंगा फेहरा सकते हैं, अब यहां सवाल ये उठता है कि तिरंगा फेहराने को लेकर पहली थियोरी तो कहती है कि 2002 तक कोई भी प्राइवेट संस था या आम इंसान किसी भी मौके पर जंडा नहीं फेहरा सकता था, तो वहीं दूसरी थियोरी कह रही है कि 26 जनव हैं, जिससे इस बात की तस्दीक हो जाती है कि आम जनता खास मौकों पर भी तिरंगा फेहरा सकती थी, पहला डॉक्यूमेंट 1982 का एक प्रोटोकॉल मैनियूल है, जो पंजाब गॉर्मेंट की साइट पर उपलब्ध है, इस सरकारी मैनियूल में कहा गया था कि खास मौकों पर आम जनता को तिरंगा फेहराने से नहीं रोका जाएगा, वहीं इसी मामले को लेकर 15 जून 1971 का Ministry of Home Affairs का एक लेटर भी इंटरनेट पर मौजूद है, जिसमें ये साफ लिखा हुआ है कि Flag Code of India के मुताबिक राश्ट्रिय ध्वज सिर्फ खास सरकारी इमारतों पर ही लहराय आजा सकता है, लेकिन National Days पर ऐसी कोई restriction नहीं है, जिससे ये साफ हो जाता है कि आजादी के बाद RSS भी खास मौकों पर जंडा लहरा सकता था, अब लगे हाथ ये भी जान लीजिए कि 1950 के बाद 52 सालों में RSS के headquarters पर पहली बार तिरंगा कब लहराया था? असल में साल 2001 में राश्ट्र प्रेमी युवा दल के तीन कारिकरताओं ने RSS हेड़कॉाटर पर जबरन तिरंगा लहरा दिया था, जिसके बाद इस घटना पर काफी बवाल भी मचा था, लेकिन 2002 में फ्लैग कोड के अमेंड होने के बाद RSS ने पहली बार 26 जनवरी 2002 को RSS तिरंगा फेराता रहा है, हाला कि RSS का ऐसा दावा भी रहा है कि 15 अगस्त 1947 और 26 जनवरी 1950 को भी RSS अपने हेड़कॉाटर पर जंडा लहरा चुका है, तो ये है RSS और देश के राश्ट्रिय ध्वज यानि तिरंगे को लेकर पूरा किस्सा, अगर आपको ये वीडियो प जर पायए और सकत् सकत्के वीडियो है है है?